आज दिल्ली में बीजेपी की बड़ी बैठक हो रही है और मध्य प्रदेश को लेकर भी इस बैठक में मंथन होना है। मध्य प्रदेश की 60 से 70 सीटें जो हैं, जिनको कमजोर माना गया सर्वे के आधार पर, उनमें कैसे चीज़ों को ठीक किया जा सकता है उसको लेकर इस बैठक में मंथन हो रहा है। और रणनीति बीजेपी की बहुत साफ है कि कैसे मोदी सरकार के अच्छे कामों को और शिवराज सरकार के अच्छे कामों को जनता तक पहुंचाया जाए, ताकि अगर कोई कमजोरी है और कहीं अगर ये दिख रहा है कि इन सीटों पर दिक्कतें हो सकती हैं, उनको दूर करने की कोशिश है। वहीं कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि बीजेपी कितना भी मंथन कर ले उसे कुछ हासिल नहीं होगा, क्योंकि मध्य प्रदेश में 50-60 सीटें ऐसी हैं जो केवल बीजेपी के खाते में जाती दिख रही हैं। पूरे स्टेट में कांग्रेस की हवा चल रही है, कांग्रेस का दावा है। वहीं बीजेपी के जो प्रदेश प्रवक्ता वो ये कह रहे हैं कि देखिए, बीजेपी में बैठकों की कवायद है, रवायत है और बीजेपी लगातार बैठक करती है और कहीं कोई कमजोरी है तो उसको दूर किया जाएगा। इसी बात को लेकर मंथन हो रहा है। तो मध्य प्रदेश की सियासत जो है चुनावी लिहाज से आगे बढ़ रही है और अब एक एक सीट को लेकर अध्ययन हो रहा है, एक एक सीट पर कैसे जीत की रणनीति बनाई जाए उसको लेकर लगातार मंथन चल रहा है। इस मंथन से क्या कुछ निकलेगा देखना बड़ा दिलचस्प होगा। कैमरा पर्सन आशु के साथ Akhilesh Solanki, Bharat 24, भोपाल।